हाई गाईस वेकम बैक तो मैं चैनल मैं हूँ साइप्रिया आज मैं आपके शाय करने वाली हूँ हम अपनी हैर से डेंड्रफ को कैसे रिमूब करें उन टेम में डेंड्रफ होना एक कॉमन सी बात है तो उसको रिमूब करने के लिए आहां पे मैं फोर होम रिमिटी यूज करूंगी जो कि हमें हमारे किचन में ही मिल जाएगी और बहुत इजली हम उसको प्रिपेर कर सकते हैं और अपनी हैर में अपलाई कर सकते हैं इसको सिर्फ आप एक दो बार यूज करने से यह आपको एक अच्छा रेजल्ट मिलेगा आपकी हैर पर डेंड्रफ बिल्कुल भ बनाता है और यह इंग्रियंट जो है हमें घर पे भी एबिलेबल होते हैं हमें 1 रूपीज भी खर्चा नहीं करना पड़ता है हम रेमेडिस में आप जो भी आपको सुटवल लगे अच्छा लगे आप उसमें से एक होम रेमेडिस यूज कर सकते हैं और अपनी हैर में भी अप्लाई कर सकते हैं तो गाइस पहला इंग्रियंड है कर्ड कर्ड में होता है अंटिवेक्टरियल प्रोपोटेस और विटमिन बीफाइब यह हमारी हैर को नेचुरल करने में हेल्प करता है हमारे स्काल्प से डेंड्रफ को रिमूप करता है उसके बाद यहां पे मिला र भडाश कर सकते हों और यह हमारे घर पे भिन बना चुकी हूं आपको यह पैड्रफ करने से और आपकी हीक्लीकिन चाही तो पहले से सैश्यमपू कर लेगे उसके बाद उसके अगले दिन आपको यह एड्रफ कर Шक ना है रखना अपको रहा एफिर Thank youuu네, authentic per도ahl यह ay तो यह पैक भी आप ट्राई कर सकते हैं second home remedy है apple cider vinegar की water तो यहां पर Wow की apple cider vinegar use करी हूँ आपकी hair को देखके आपको पानी लेना है एक मग पानी लेख सकते हैं नहीं तो one glass पानी लेख सकते हैं इसमें आपको quantity लेना है 10 ml फिर इसमें डाल देना है और apple cider vinegar हमारे scalp के pH को balance करता है जितने भी scalp में problem होते है उसको reduce करता है और dendrop को भी reduce करने में help करता है उसको हम apply के से कर सकते हैं तो normally shampoo करने के बाद इस apple cider vinegar पानी को हमें normally हमारे सर पे डालना है और अच्छे से gently massage करना है और 5 minutes रखके normal पानी में clean कर लेना है अगर आप अपनी hair पे color वगर अपलाए करते हैं तो apple cider vinegar ना use करें क्योंकि ये hair को damage कर लेगा अगर आपके hair natural है natural ingredients ये से pack लगाते हैं तो ये apple cider vinegar से आप clean कर सकते हैं और ये हमारी dendrop को भी remove करेगा और हमारी hair को naturally sign देगा आपके पास apple cider vinegar नहीं है अगर आप purchase करना चाहते हैं तो उसका link में description box में दे दिऊंगी आप आप पे जाके check कर सकते हैं third home remedy है milk milk जैसे हमारे health के लिए skin के लिए अच्छा होता है वैसे हमारे hair के लिए अच्छा होता है इसमें ज़्यादा दर protein होती है तो ये हमारी hair को strength देता है हमारी hair growth में help करता है hair fall को control करने में help करता है और हमारे scalp में जो dandruff की problems होते हैं scalp में जितने भी problems होते हैं उसको ये remove करने में help करता है तो आपको चाहिए raw milk यानि के कच्छा दूद आप लाए कैसे करते हैं तो आप ऐसे cotton pad ले सकते हैं और आपके scalp में gently rub करना है आपको ये आपके dandruff को remove करेगा और इससे आपकी जो hair fall की problem है वो भी control होंगे fourth home remedy है green tea तो यहाँ पर मैं lipton का green tea ली हूँ आपको इसे भी brand juice कर सकते हैं green tea में होता है anti bacterial properties ये हमारी hair को sunda में इसे protect करता है dandruff को remove करता है इसको बनाने के लिए हमें चाहिए one cup water इसमें green tea का पता में डाल दी हूँ अच्छे से हम इसको boil करेंगे boil होने के बाद आप देख सकते हैं इसकी color change होगी है और इसको 15 minute तक थंडा होने देंगे तो guys green tea को कैसे बनाना है वो आपके साथ share की अभी share करूंगी इसको कैसे apply करना है आप चाहे तो एक spray bottle में लेके आपकी hair की scalp में spray कर सकते हैं नहीं तो आप एक cotton pad लेके आपकी scalp में gently rub कर सकते हैं यह भी dendruff remove करने के लिए काफी ज़्यादा help करता है अगर घर में available है तो यह use करें तो guys यहाँ पे जो 4 home remedies आपके साथ share की यह बहुत ही effective है और अच्छा result देता है तो आप इसको हफते में at least एक दो बार जरूर रियूज करें आपको एक अच्छी result मिलेगी एंड यह home remedies हमें घर पे भी easily मिल जाती है अगर यह video आपको अच्छी लगी हो helpful रही हो तो please हमारी चान को like and subscribe करें और अगर आप मुझे follow करना चाते हैं तो मेरी instagram id और facebook page की id में description box में दे दूँगी बहाँ पर आप जाके check कर सकते हैं thanks for watching guys, bye bye